आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही कुईक रेस्पी कुईक वाली रेस्पी है इसलिए मैं इसे प्रेशर कुकर में बना रही हूँ प्रेशर कुकर को गरम कर ले इसमें डाल दे दोबरे चमच घी तेजपता थोड़े से गरम मसाले सुखी लाल मिर्च एक छोटी चमच जीरा अब इसमें डाल दे एक मीडियम सैज का प्याज काट कर यदि आप प्याज पेफर नहीं करते हैं तो स्किप कर दे बीना प्याज का भी यह काफी अच्छा बनेगा प्याज को अच्छी तरह से लो टू मीडियम फ्लेम पर चलाती हुए भून ले प्याज का कलर तो चेंज हो जाए अब हम इसमें एड करेंगे फ्रेश मटर मटर के जगह पे आपके पास जो भी सबजी अबले बहो आप ले ले अब मैं इसमे थोड़ा सा गाजर भी डाला है इस रस्पी में आप अपने पसंद की कोई भी सब्जी एड कर सकते हैं मश्रूम मिलना स्टार्ट हो चुका है बहुत फ्रेस मश्रूम आने लगे हैं इसलिए मैं इसमें मश्रूम डाला है थोड़ी देर सब्जियों को भुनने के बाद अब मैं इसमें डालूंगी स्प्रिंग अन्यान यदि आप स्प्रिंग अन्यान डाना चाहते हैं तो डाले अदरवाईस स्किप कर दे मिला दे सबको सब्जियों के साथ सभी सब्जियों को मिलाते हुए लूटू मीडियम फ्लेम पर थोड़ी दिर फ्राइ कर लेंगे दो पिल्या हल्दी पौडर, काली मिच पौडर, जीरा पौडर, अधनिया पौडर अब इसमें डाल दी दो से तीन बरी चमच, अधरक लहसन और हरी मिर्च का पेस्ट मसालों को आप चाहे तो अधरक लहसन के साथ भी पीश सकते हैं मिला दे सब मसालों को अच्छी तरह से गैस का फ्लेम लो रखे अब लो टू मीडियम फ्लेम पर मसालों को भी अच्छी तरह से चलाते हुए भून लेना है अब मैं इसमें डालूंगी एक बड़ चमच, चिकेन मसाला यदि आपके पास टिकेन मसाला हो तो डाले अधरवाइस स्किप्ट कर दे सबी मसालों को चलाते हुए थोड़ी दिर भूने जैसी मसालों से तेल रिलीस होने लगे अब मैं इसमें डाल दूंगी चावल मैं यहाँ पर दो कप लॉंग प्रेंट बासमती राइस ले रही हूँ आप कोई भी राइस यूज़ कर सकते हैं रेगुलर राइस में भी आप इसे बना सकते हैं चावल को मसालों के साथ अच्छी तरह से भूल ले चावल को भूने में 7-8 मिनट लगेगा जैसी चावल से अच्छी खुश्बू आने लगे अब हम चावल को लेवल कर देंगे ताकि जब हम पानी आड़ करें तो इसमें ज्यादा ना हो तो पहले से मैंने प्रेशर कूर कर में एक लेबल लगा कर रखा था अब उसी लेबल तक पानी इसमें अड़ करेंगे मैंने यहाँ पे गरम पानी का यूज किया है गरम पानी डालने से चावल जल्दी बनेंगे और खिले खिले बनेंगे अब इसमें डाल दे एक बड़ा चमच गरम मसाला पावडर मिला दे सब को अच्छी तरह से अभी तक मैंने इसमें नमक नहीं डाला था तो सबसे लास्ट में मैं अड़ करूँगी नमक स्वाद अनुसर सबी मसालों को और नमक को अच्छी तरह से चावल में मिक्स कर दे अब प्रेशर कूकर कर ढखन बंद करें और मीडियम फ्लेम पर दो सीटी आने तक कूप करें यहाँ पर दूसरा सीटी भी लग चुका है मैं यहाँ पर ग्यास का फ्लेम बंद कर दूँगी प्रेशर कुरकर से प्रेशर रिलीज होने के बाद धकन खोले आप देख सकते हैं कितना टेम्टिंग लग रहा है हो और खुश्पू तो मत बूझे पूरी किचिन में भड़ गया था आपको पसंद हो तो इसमें कार्णिश केजे फिर्स धनिया पती से इसका स्वाद अच्छा आता है तो ये हमारा कुईक वाला रिस्पी बन कर तयार है आप इसे लेंच या फिट डिनर में आराम से बना सकते हैं चावल अभी बहुत गरम है इसलिए थोड़े चिप-चिपे दिख रहे हैं जैसे जैसे ये ठंडा होगा ये एक-एक दाना अलग-अलग हो जाएगा तो ये मस्रूम राइस के साथ मैंने सर्फ किया है रायता, बुंदी वाले और कुछ पापर आप लोगों ये रेजपी कैसे लगी प्लिस कॉमेंट बॉक्स में अपने ब्यूज जरू लिखे हैं साथ में बिल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि मेरे नए वीडियो के नोटिफिकिशन आप लोगों मिलता रहे है वीडियो पसंद आए तो लाइक से और सब्सक्राइब कीजिए मेरे हस्बिन ने तो लंच काफी नज़ुए किया है